Hello everyone, welcome back to my channel KidsLearningFun. आज हम डिस्कस करने वाले हैं Class 1st Math Worksheet. अगर आप क्लास फर्स्ट से रिलेटेड ऑल सब्जेक्ट्स की वर्कशीट जो है वो सर्च कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे जाकर के आप प्लेलिस्ट सेक्शन में उनको चेक कर सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आप मेरे चैनल के ऊपर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं और मेरी वर्कशीट्स एंड सिलेबस आप लोगों के लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ वीडियो अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल KidsLearningFun को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही बेल नोटिफिकेशन पे जाकर के ऑल पे क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाले चैनल के ऊपर जितनी भी न्यू वीडियोस हैं उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, यहाँ पे हमें पहले क्वेश्चन जो मिला है वो है फिल इन दी ब्लैंक्स। तो यहाँ पे हमें कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, उनको हमें रीड करना है, then उनका फिर आंसर करना है। सो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा the number name of thirteen is. यहाँ पे थर्टीन का नंबर नेम जो है वो हमें लिखना है। Next question we have the number between nine and eleven is. Nine and eleven के बिटवीन नंबर पूछा है तो नाइन के बाद आएगा टेन एंड then यहाँ पे लिखा है इलेवन, तो यहाँ पे आंसर आएगा ten. One more than twenty one is, यानी कि ट्वेंटी वन में जब हम वन नंबर ऐड करेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा twenty two. Dash comes just after twenty nine, twenty nine के जस्ट आफ्टर यानी कि बाद में क्या आता है, तो ट्वेंटी नाइन के बाद आता है three zero thirty. Next question है dash comes between forty eight and fifty. Forty eight और फिफ्टी के बीच में कौन सा नंबर आता है बच्चों, forty nine. Dash comes just before thirty two, so thirty two से बिफोर नंबर कौन सा है, thirty one. Next question, the product of seven multiply by two, seven two जा fourteen. Six tens and two ones is sixty two. Next question है one hundred one tens and three ones. तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, one hundred thirteen. Twelve five जा सिक्सटी। सो यहाँ पे हमने कंप्लीट किए हमारी फर्स्ट वर्कशीट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है draw beads on the abacus. तो यहाँ पे एबेकस बना के दिया गया है और यहाँ पे हमें नंबर्स दिए गए हैं, तो हमें नंबर को चेक करना है और उसके अकॉर्डिंग हमें यहाँ पे एबेकस के ऊपर बीड्स बनाने हैं। तो फर्स्ट नंबर पे हमें दिया गया है थर्टी टू, तो ये जो है वो टेंस का प्लेस और ये वंस का प्लेस है बच्चों। तो चलिए हम इसको कंप्लीट करते हैं। तो टू यानी कि जो वंस की प्लेस है उस पर हमें टू बीड्स बनानी है एंड टेंस की प्लेस पे हमें थ्री बीड्स बनानी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 21। सो 21 में वंस की प्लेस पे बनेगी 1 बीट एंड टेंस की प्लेस पे बनेगी 2 बीट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है 61। सो यहाँ पे वंस की प्लेस पे बनेगी 1 बीट एंड टेंस की प्लेस पे बनेगी 6 बीट्स। सो इस प्रकार से हमें ये क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट करना है। Next question we have before, after and between. So यहाँ पे हमें नंबर्स दिए गए हैं, कुछ के बिफोर नंबर दिए गए हैं, कुछ में बिटवीन नंबर लिखे हैं और कुछ आफ्टर नंबर लिखे हैं। तो हमें चेक करना है कि हमें कौन सा नंबर कहाँ पे फिल करना है। सो, यहाँ पे है बिफोर, बीच में है बिटवीन एंड then उसके बाद है आफ्टर नंबर। तो चलिए देखते हैं, बिफोर नंबर में यहाँ दिया गया है 26 एंड बिटवीन नंबर जो है वो ब्लैंक है और 28 यहाँ पे लिखा हुआ है। सो 26 एंड 28 के बिटवीन नंबर कौन सा आता है, 27। नेक्स्ट नंबर है यहाँ पे 42। 42 से बिफोर नंबर आएगा 41 एंड आफ्टर नंबर आएगा 43। अब यहाँ पे आफ्टर नंबर में 38 नंबर दिया गया है, तो यहाँ पे हमें लिखना है 37 एंड उससे बिफोर नंबर आएगा 36। ये हमारी रिवर्स काउंटिंग चलेगी। नेक्स्ट यहाँ पे है 72 एंड 74, बिटवीन नंबर आएगा 73। 100 से बिफोर नंबर है 99, 100 से आफ्टर नंबर है 101। यहाँ पे है 131 के और 133 के बिटवीन नंबर आएगा 132 एंड 198 एंड 200 के बिटवीन नंबर आएगा 199। सो इस तरीके से आप बच्चों को बिफोर, आफ्टर एंड बिटवीन का कंसेप्ट जो है वो क्लियर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है write the factors and the product. तो यहाँ पे हमें Factors को देखना है और फिर उसका प्रोडक्ट जो है वो लिखना है। तो यहाँ पे दिया गया है 2 प्लस 2 प्लस 2 प्लस 2 इक्वल्स टू कितने टाइम्स 2 है उसको हमें काउंट करना है। तो यहाँ पे है 1 2 3 4, 4 टाइम्स है तो हमने लिखा है 4 मल्टीप्लाई बाय 1 यानी कि 4 वन ज़ा 4। अगेन हमें चेक करना है 4 प्लस 4 प्लस 4। सो कितने टाइम्स है बच्चों 4, 1 2 3। So we have to write down here 3 and 3 multiply by 2, 3 2 ज़ा 6। 7 प्लस 7 2 टाइम्स है तो यहाँ लिखेंगे 2 एंड 2 4 ज़ा 8। यहाँ पे 9 जो है वो 3 टाइम है, सो 3 3 ज़ा 9। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ दिया गया है कंप्लीट द फॉलोइंग। तो यहाँ पे नंबर दिया गया है 24 और यहाँ लिखा है टेंस एंड यहाँ लिखा है वंस। सो 24 में 2 आएगा हमारा टेंस की प्लेस पे एंड 4 आएगा हमारा वंस की प्लेस पे, तो यहाँ लिखेंगे 24।
नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी टू। सो यहाँ पे थ्री आएगा हमारा टेंस की प्लेस पे एंड टू आएगा वंस की प्लेस पे। तो हमें यहाँ पे लिखना है इसका नंबर नेम, तो हम लिखेंगे थर्टी टू। सो यहाँ लिखा है थर्टीन, सो वन आएगा हमारा टेंस की प्लेस पे और थ्री आएगा हम वंस की प्लेस पे। यहाँ लिखेंगे नंबर नेम थर्टीन। सो इसी प्रकार से आपको नेक्स्ट क्वेश्चन भी कंप्लीट करवाना है। सो, आज हम लोगों ने डिस्कस किया है class first of maths worksheet. So अगर ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल है और आप लोगों को इससे हेल्प मिली है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल KIDSLEARNINGFUN को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही बेल नोटिफिकेशन पे जाकर के ऑल पे ज़रूर क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाली चैनल के ऊपर जितने भी न्यू वीडियोस हैं उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। सभी सब्जेक्ट से रिलेटेड जितने भी वर्कशीट्स वो आप मेरे चैनल के ऊपर जाकर के प्लेलिस्ट पे चेक कर सकते हैं, जिसमें इंग्लिश ग्रामर भी है, साथ ही साथ जीके के क्वेश्चंस भी मैंने वहाँ पे अपलोड किए हैं एंड इंग्लिश शॉर्ट सेंटेंसेस भी मैंने वहाँ पे अपलोड किए हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you.